रक्षाबंधन पर 10 लाइन का सबसे अच्छा निबंध। पहली लाइन है, रक्षाबंधन हिंदुओं का एक पवित्र और प्रमुख त्योहार है। जो हिंदू होते हैं उनका पवित्र और प्रमुख त्योहार होता है रक्षाबंधन का त्योहार। फिर दूसरी लाइन है, रक्षाबंधन का त्योहार श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। मतलब अगर हिंदू कैलेंडर के अनुसार देखें तो जो रक्षाबंधन का त्योहार है यह श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। फिर अगला है, यह त्योहार हर साल अगस्त के महीने में पड़ता है, यानी प्रत्येक साल अगस्त के महीने में ही रक्षाबंधन पड़ता है। अब अगस्त के महीने में डेट इधर उधर हो सकती है, जैसे 2024 चल रहा है तो 19 अगस्त को पड़ेगा। फिर अगला है, रक्षाबंधन भाई बहन के बीच पवित्र प्यार और अटूट रिश्ते का प्रतीक होता है। जो भाई बहन का प्यार है वो पवित्र प्यार होता है और उनके अटूट रिश्ते का प्रतीक है, अटूट रिश्ते को दर्शाता है। अगली लाइन है, रक्षाबंधन के दिन सभी बहनें अपने भाइयों को राखी बांधती हैं। यानी जितने भी बहनें होती हैं वो सभी अपने भाइयों की कलाई पर, हाथे पर राखी को बांधती हैं, रक्षा सूत्र बांधती हैं। फिर अगला, राखी बांधने पर भाई अपनी बहनों को उपहार देकर उनकी जीवन भर सुरक्षा का वचन देते हैं। यानी जब बहनें राखी बांधती हैं तो राखी बांधने के बाद में जो भाई होते हैं उनकी जीवन भर रक्षा का, सुरक्षा का वचन देते हैं और उपहार भी साथ में देते हैं। इसलिए कहा गया कि उपहार देकर उनकी जीवन भर सुरक्षा का वचन देते हैं। फिर अगला पॉइंट है, रक्षाबंधन के दिन स्कूलों, कॉलेजों व अन्य सरकारी संस्थानों में छुट्टी रहती है। यानी जितने भी सरकारी संस्थान होते हैं, कॉलेज होते हैं, स्कूल होते हैं, इस दिन सभी बंद रहते हैं। फिर अगली लाइन, रक्षाबंधन पर विभिन्न प्रकार के पकवान जैसे गुजिया और मिठाइयाँ खाने को मिलती हैं। यानी जिस दिन रक्षाबंधन होता है उस दिन घरों में विभिन्न प्रकार के पकवान बनाए जाते हैं, जैसे गुजिया है, सिवई है, पूड़ी है, कचौड़ी है और भी कई प्रकार के पकवान बनाए जाते हैं और मिठाइयाँ भी आती हैं। तो ये सारी चीज़ें खाने को मिलती हैं। फिर अगला है, रक्षाबंधन पर दो दिन पहले से ही राखियों और मिठाइयों की दुकानें सज जाती हैं। आपने देखा होगा जहां पर मार्केट वगैरह होती हैं तो दो दिन पहले से ही राखी मिलने लगती है, दुकानें सज जाती हैं सब राखियों से। और इसी तरह से मिठाइयाँ जो होती हैं, मिठाई की दुकानें भी सज जाती हैं। फिर अगली और अंतिम लाइन है, रक्षाबंधन को सभी धर्मों के लोग बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। यानी कोई भी धर्म हो, लगभग सभी धर्म होते हैं, लगभग में सभी धर्मों के लोग रक्षाबंधन का त्योहार मनाते हैं। तो इसी लाइन के साथ आप सभी लोगों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।